आज मेरे पास है एक उपो का मोबारी फोन और इसके अंदर प्रवल्म यह थी कि यह फोन मेरे पास आया था चार्जिंग के इसुमें लेकिन जब मैं चार्जिंग आईसी को चेक करने के लिए इसकी स्टिल को निकाल रहा था उपर का जो कवर होता है स्टिल तो उस दोरान इसकी जो लाइट आईसी वह अनफोर्चुनेटली डेमेज होगी और उस कंडिसन में जब मैंने लाइट आईसी को निकाला तो लाइट आईसी के पांच शे प्रिंट बाहर आ गया मतलर इसके पैड्स खराम होगी तो कोई लाइट आईसी ग्राफिक आईसी या पावर आईसी या नैंड या सीप्यू पे अगर काम कर रहे उसको निकाल रहो पेस्टेड आईसी और अनफोर्चुनेटली कोई पैड निकल जाता है खराब हो जाता है तो उस कंडिसर में उन पैड्स को आप कैसे रिपैर करोगे तो आज की वीडियो में देखेंगे एक प्रोफेशनली किसी भी बॉल के अगर पैड्स कराब हो जाते हैं तो कौन से तूल का यूज करके उन पैड्स को कैसे सक्सेफूली रिपेर करेंगे और हम देखेंगे पैड्स को रिपैर कर का इसी को इस्टॉल करके मैं तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि यह जो आइसी है यह ओपो एसेवन की लाइट आइसी है और इसकी जो पैड्स आप देख रहे हैं तो जिन पैड्स के ट्रैक्स दिख रहे हैं हम उनको स्क्रैच कर सकते हैं और लेफ्ट में जो दो पैड्स हैं उनके ट्रैक्स नहीं ह तो सबसे पहले आप 11 नमर ब्लेड लीजिए और इसको स्क्राइच कर लीजिए अच्छे से और थोड़ा सा तो क्योंकि बहुत जल्दी मेल्ट होता है जैसे कि आप सभी जानते हैं तो इससे जंपर को फटा फट लगा पाएंगे तो यह दिखें मैंने यहां पर 138 लिया और थोड़ा-थोड़ा यहां पर पॉंट्स पे मैंने सोल्ड कर दिया और जब भी इस पैट्स को क्लीन करनी की बात आए तो आप हमेसा कॉटन का यूज़ करें ब्रस मोटा या हैबी ब्रस यूज़ना करें तो ने तो जो पैट्स दिख रहे हैं वो भी निकल लाएंगे इसलिए कॉटन यूज़ करें तो य याद रखिए कोई पैड अगर निकला हो और नीचे उसके डॉट्स दिख रहे हो उसकी कोई लाइन ना हो तो वहां पर पैड कैसे इस्टॉल करते हैं देखिए यहां पर फ्लक्स लगा कर थोड़ा सा 138 डिग्री से इसका पीपीडी यूज़ कीजिए और इस तरीके से और अब बेट से कट करके छोटी भी कर सकते हैं जैसे आप देखरें वीच वाली बॉल थोड़ी बड़ी है तो यह मैंने कट करके थोड़ा छोटा कर लिया क्योंकि छोटी बोल होगी तभी इस्टॉल हो पाईगी पैड्स और थोड़ा सा फ्लक्स लगाई है और यहां पर देखो हमने रखके हीट वारेंगे तो यह यहां पर लग जाएगा यह लग गया ठीक है बस और इससे ज्यादा नहीं करना आपको कुछ अब यह जो पॉइंट ट्रैक्स दिख रहे हैं अब इनको इंस्टॉल करते हैं तो प्रॉपर इन पैट्स को ऐसे रखिए और रखने क सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर देखिए सोल्ड हो गया एक बार आप लोग अच्छे देख लेंगे सोल्ड होना चाहिए प्रॉपर ऐसा लग रहा हो कि सोल्ड हुआ और अंदर सोल्ड ना हुआ तो इस तरीके साब एक एक प्रिंट को इस तरीके से सोल्ड कर यह तरीके से आप एक हाथ में 11 नंबर ब्लेट जो है वो और ट्वीजर की मदस से आप इसको प्रफर लगा सकते हो इसमें कोई ऐसी दिक्कत दिया आएगी इस तरीके से एक प्रिंट को सोल्ड कीजिए और जब भी आप इसको सोल्ड करोना तो 138 का ही उसका ना 186 डिग्री अब हम इसको क्या करेंगे इस्टॉल करने के बाद जब पूरी कंफर्म हो जाएगा प्रॉपर यह करेक्ट हो चुके हैं सब तो 11 नंबर ब्लेट से इसको थोड़ा कट कर लेंगे इसको क्लीन कर लीजिए और देखिए पुरा इस्टॉल हो गया अच्छे से निकल नहीं रह है और इसको 11 नंबर ब्लेट से जो एक्स्टा यह जो लैग निकली हो यह इसको कट कर लेंगे देखिए इस तरीके से हम क्लीन करके अब इसमें यूबी लगाएंगे क्योंकि अभी यह पैट्स बस सोल्ड है वह सकता है इस पर हीट अप करें तो यह पैट्स निकल जाए इस कि यूबी से पूरे पैट्स को कवर करेंगे ताकी यह प्रोपर इंस्ट्रॉल हो प्रोफर टाइट हो जाए ताकि हमाइसी जब इंस्टॉल करें तो कोई भी पैट निकले ना मिस नहां इधर उधर ना जाए तो इस तरीके से यूबी आप पूरा लगा लिए अच्छे से ताकि इनके अंदर डेफ्स में यूवी चला जाए और ये फिक्स हो जाए तो ये यूवी मास्क आप यूज कर लीजिए अच्छे से और इसके बाद ये देखे प्रॉपर अच्छे से लेकिन ज्यादा यहां पर यूवी यूज नहीं करना है अगर लेयर मोटी हो जाएगी न अब हम यूवी इसकेंड में यह हार्ड हो जाएगा तो ये देखीए अभी यूवी इसको ड्राइब कर रहे हैं आप क्या करेंगे इसकी बॉल्स को स्कुरेच कर लेंगे ये वीडेजिए बिल्कुल आराम से और जब भी स्क्रेच करो तो बिल्कुल नई बलेट से इसलिए मैंने इसको यहां पर इंस्टॉल ने किया है तो यह इस तरीके से आप एड्स को पुरा क्लीन कर लिए और क्लीन करने के बाद देखो इसमें एक चीज और है जैसे आप ग्लू लगाते है तो यह तो क्लीन हो गया लेकिन अगल बगल में ना कहीं कहीं थोड़ा ऊंचा लग जाता है तो उसको ना बिल्कुल क्लीन कर लेंगे उसको ठीक है कट करके स्क्रैच करके पुरा बराबर कर लेंगे ताखिया इसी प्रॉपर इस्टॉल को पाए ठीक है तो यह सब चीज आपको देखनी पड़ेंगी तो यह कैपैसिटर के बगल में थोड़ा सा यू भी प्रॉपर निकल जाया और फिर से इस्टॉल करना पड़ेगा तो टाइम बढ़ जाएगा तो बिल्कुल आराम से इसको आप साफ कर लेजिए इस तरीके से ठीक है और यह इस तरीके से क्लीन हो चुका है अब हम थोड़ा सा फ्लक्स यूज करते हैं और आईसी को अब प्रॉपर लग गई और आईसी को लगने के बाद चलिए इसको पैनल में और देखते हैं कि हमने जो बैड रिपेर किया है वो सक्सेस्फुल रिपेर हुआ है या नहीं तो आप देख सकते हैं कि अब मैं इसको निकालता हूं बोड को और यह बाद निकाला आप मैं पैनल में इंस्ट्राल गर देखता हूं तो इस तरीके से दोस्तों आप नमतलब कोई भी फोन आता है कई बार ग्राफिक आइसी-लाइट आइसी काफी सरी आहिस निकालते समय पैट्स निकल जाते हैं या हम कई बार स्टील निकालते तब भी निकल जाथे हैं और कभी को सीपू को निकालते सेमें निकल जाते हैं sounds नेंट नेर्ट को निकालते सेमें निकल जाते हैं in a إ Sing a क्वी बताया बने तो यह आप किसी भी पैट को रिपे कर सकते हैं तो देखी जलके जितने भी पेस्टिड आइसी जाती हैं या अनफोर्चुनेटली हमारी गल्स्तियों से भी कई बर पैट्स निकल जाते हैं तो आई होप यह जो मैथर आप यूज करोगे तो काफी हेल्फुल रहेगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद